आज हम पढ़ने वाले हैं RRB Group D Examination के लिए भौतिक विज्ञान टॉप 15 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन है। RRB Group D Examination के लिए Physics के टॉप 15 प्लस क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन फर्स्ट है, ऊष्मा गति के किस नियम के अनुसार ऊष्मा को पूर्णतः कार्य में नहीं बदला जा सकता है? आंसर है द्वितीय नियम के अनुसार। ऊष्मा गतिकी के द्वितीय नियम के अनुसार ऊष्मा को पूर्णतः कार्य में नहीं बदला जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊष्मागतिक प्रक्रम जिसमें ताप नियत होता है कहलाता है? आंसर सब समतापीय। तापीय। ऊष्मागतिक प्रक्रम जिसमें ताप नियत होता है उसको समतापीय कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, समतापी प्रक्रम में दी गई ऊष्मा, आंसर है केवल बाह्य कार्य करती है। समतापी प्रक्रम में दी गई ऊष्मा केवल बाह्य कार्य करती है। क्वेश्चन है, ऐसा प्रक्रम जिसमें सूचना का आदान प्रदान शून्य होता है क्या कहलाता है? आंसर है रुद्धोष्म प्रक्रम कहलाता है। ऐसा प्रक्रम जिसमें सूचना का आदान प्रदान शून्य होता है उसको हम रुद्धोष्म प्रक्रम कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि तार को खींचकर दोगुना कर दिया जाए तो उसका यंग प्रत्यास्थता गुणांक क्या हो जाएगा? आंसर है समान हो जाएगा। यदि तार को खींचकर दोगुना कर दिया जाए तो उसका यंग प्रत्यास्थता गुणांक समान हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी छड़ का ऊष्मा चालकता गुणांक निर्भर करता है? आंसर छड़ के पदार्थ पर। किसी छड़ का ऊष्मा चालकता गुणांक निर्भर करता है छड़ के पदार्थ पर। क्वेश्चन है, अनुनादित वायु स्तंभ में तरंगें उत्पन्न होती हैं अनुदैर्ध्य अप्रगामी। अनुनादित वायु स्तंभ में तरंगें उत्पन्न होती हैं अनुदैर्ध्य अप्रगामी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समान आयाम तथा लगभग समान आवृत्ति की दो ध्वनि तरंगें विस्पंद उत्पन्न करती हैं, किसी एक तरंग की तीव्रता की तुलना में परिणामी अधिकतम तीव्रता होगी। आंसर समान। समान आयाम तथा लगभग समान आवृत्ति की दो ध्वनि तरंगें विस्पंद उत्पन्न करती हैं, किसी एक तरंग की तीव्रता की तुलना में परिणामी अधिकतम तीव्रता होगी समान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से यांत्रिक तरंग नहीं है। आंसर है एक्स तरंग। एक्स तरंगे यांत्रिक तरंगे नहीं है, तो आंसर हो जाएगा एक्स तरंगे। अगला क्वेश्चन, तरंग संचरण हेतु माध्यम का गुणन नहीं है। आंसर प्रतिरोध अधिकतम। तरंग संचरण हेतु माध्यम का गुण नहीं है प्रतिरोध अधिकतम।